नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। बिहार में लगातार सियासत गर्माती जा रही है। वजह है अगले साल बिहार में विधानसभा का चुनाव होना है। कुछ दिन पहले ही Upendra Kushwaha पाँच दिनों तक अनशन पर बैठे रहे, लेकिन सत्ता पक्ष को भनक तक नहीं लगी, उनके कान तक जू तक नहीं रहेंगी और ऊपर से कहा कह दिया गया कि ज़मीन पर एनओसी तो बिल्कुल नहीं मिलेगा। अंत में महागठबंधन के सभी नेताओं ने Upendra Kushwaha का अनशन तुड़वाया है। और अब सबसे बड़ी बात, बिहार के उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ये कह रहे हैं कि जब मंत्री पद पर थे तो कौन सा बड़ा तीर मार दिया था कि आज अनशन पर बैठे हैं। जवाब तलब करने के लिए इस वक्त उन्हीं के पार्टी के मुख्य प्रवक्ता Abhishek Jha हमारे साथ हैं। मंत्री पद पर थे साढ़े चार साल, सत्ता की मलाई खाली, कौन सा तीर मार दिया?
अरे ये बात कौन कह रहे हैं? सुशील कुमार मोदी जी। कौन सुशील कुमार मोदी जी? जो बिहार में पटना के शहर में जो बाढ़ वाली त्रासदी आई थी, उसमें दो दिन के बाद रेस्क्यू होते हैं हाफ पैंट में, पूरे बिहार को देश के सामने शर्मसार करते हैं और गायब हो जाते हैं, जनता के बीच तक नहीं जाते हैं। अरे वही सुशील सुशील कुमार मोदी जी ना, जिनके घर के बाहर बिहार की आम जनता प्रदर्शन करती है, जिसमें उनके रिश्तेदार होते हैं, उनके पड़ोसी होते हैं। क्या किया था उन्होंने पटना के लिए? अरे इतने वर्षों से तो बिहार के उप मुख्यमंत्री पद को सुशोभित कर रहे हैं सुशील कुमार मोदी जी, और बिहार में शिक्षा, स्वास्थ्य, सुरक्षा, इकोनॉमी, हर कुछ को चौपट करके रख दिया। वैसे सुशील कुमार मोदी जी को हक तक नहीं है कि किसी भी इंसान से पूछ पाए कि अगले ने क्या किया है।
लेकिन इतना तो आप लोग को लग रहा होगा ना कि कोई सत्ता पक्ष के लोग रिस्पांस देने नहीं आए और कह दिया कि एनओसी नहीं मिलेगा।
देखिए, सत्ता पक्ष के लोग तो संवेदनहीन हैं आलोक जी। अरे आप भी घूम रहे हैं, हम भी, हम लोग भी घूम रहे हैं, बिहार की जनता भी देख रही है कि इतने संवेदनहीन लोग कि जब Upendra Kushwaha जी के प्रयासों से औरंगाबाद के देवकुंड में जमीन तक मिल गई और तब उस जमीन पर केंद्रीय विद्यालय को खुलवाने को, के मामले को इतने वर्षों तक लंबित रखा। सुशील कुमार मोदी जी यदि पूछते हैं कि Upendra Kushwaha जी ने क्या किया है, तो मैं साफ कर देना चाहता हूं, Upendra Kushwaha जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से लोगों के बीच में भाषण देकर यह साफ किया कि उनके कार्यकाल में जो केंद्रीय विद्यालय खुले थे, उनके कार्यकाल में उन्होंने जो दो केंद्रीय विद्यालय बिहार को लेकर स्वीकृत कराए थे, उसके अलावा उन्होंने अपने कार्यकाल में बिहार के ऐसे छह प्रमुख जिले हैं जहां एक भी केंद्रीय विद्यालय नहीं है, वहां उलट डीएम से प्रस्ताव मंगवाया ताकि केंद्रीय विद्यालय खुल पाए। लेकिन
अच्छा, सारे केंद्रीय विद्यालय आप ही खोल रहे हैं तो सुशील कुमार मोदी क्या कर रहे हैं?
देखिए, सुशील कुमार मोदी जी तो क्या कर रहे हैं वो दिख तो रहा है। इतने वर्षों में उन्होंने क्या किया है कि पटना शहर, पटना स्मार्ट सिटी, पटना शहर जो कि स्मार्ट सिटी जिसको बनाना चाहते हैं ये लोग, वो डूब गया। अरे कितनी बड़ी त्रासदी जैसी सिचुएशन थी, कितने लोगों की जान भी चले गए वैसे सिचुएशन में, कितने लोग वर्षों, कितने दिनों तक अपने घर में अटके पड़े रहे। वैसे सुशील कुमार मोदी जी ने क्या किया है? हाँ किया है, बिहार का बेड़ा गर्क किया है।
अच्छा, जिस तरीके से इस वक्त पटना प्याज के आंसू रो रहा है, आपको नहीं लगता है कि सरकार को इस पर ध्यान देना चाहिए था Upendra Kushwaha को छोड़कर?
देखिए, जन सरोकार के जो मुद्दे होते हैं उन पर सरकार कहाँ ध्यान देती है, और Upendra Kushwaha जी के मुद्दे पर सरकार ने क्या ध्यान दिया? अरे Upendra Kushwaha जी के मुद्दे पर यह ध्यान दे, देते, देती है सरकार कि दिग्भ्रमित करना चाहती है जनता को। अरे जनता को ऐसे मुद्दों में उलझाना चाहती है जिन मुद्दों का कोई लेना देना जन सरोकार से नहीं है।
आने वाले समय में क्या लग रहा है, अगले साल बिहार में विधानसभा चुनाव है, प्याज के आंसू रो रही है जनता।
उन्हें बस दिग्भ्रमित करती है। अरे भले ही अभी प्याज के आंसू जनता रो रही हो, लेकिन आ, आगे आने वाले चुनाव में यही बिहार की जनता इसी एनडीए की सरकार को, इन्हीं लोगों को पॉलिटिकल आंसू रुलाएगी, सत्ता से बाहर कर देगी।
देखिए, पॉलिटिकल आंसू तो निकलेंगे शायद लगता है अगले साल, लेकिन कहीं खून के आंसू ना रो दे एनडीए की गठबंधन जो है। शायद यही वो वजह है कि जनता इस वक्त चुप है और यदि सड़कें सुनसान हो चुकी हैं तो समझिएगा आपका विधानसभा भी आवारा हो चुका है। विपक्ष तो लगातार सवाल उठा रहा है, लेकिन क्या इस सरकार को उखाड़ फेंकने का मादा जनता में है या फिर इसी से काम चला लेगी जनता? Live cities देखते रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।